बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
Mmm, tasty.
जी हाँ, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और क्रंची til ki chikki। इसे तिल की गचक, तिल की पापड़ी और til ki patti भी कहा जाता है। इससे पहले मैंने जो आपके साथ रेसिपी शेयर की थी उसमें हमने इसे गुड़ से रेडी किया था। तो आपने देखा sugar के साथ भी अगर आप इसे रेडी करते हैं, आम रेगुलर जो वाइट sugar होती है तो उसके साथ भी इसका कलर बिल्कुल ऐसा ही आता है जैसे कि आपने इसे गुड़ से बनाया है। और क्रंची और crispy ये इतनी है कि आप यकीन ही नहीं करेंगे कि आपने इसे घर पे बनाया है, ये इतनी परफेक्ट रेडी हुई है। तो चलें आज की रेसिपी का आगाज़ इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह आप सबका दस्तरखान सजाए रखे और हम सबको सेहत और ईमान का रिज़्क़ अता फ़रमाए। तो यहाँ पे मैं आपको एक कप की मेजरमेंट दूंगी, आप चाहें तो इसे हाफ़ कप की मेजरमेंट से भी रेडी कर सकते हैं। तो हाफ़ कप का मेजरमेंट है यहाँ पे मेरे पास, दो दफ़ा मैंने इसे ऐड किया है। तो ये हो गया हमारा एक कप तिल। इसे हमने हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ही हल्की आंच पे इसे रोस्ट करेंगे यहाँ तक कि इसमें हल्की सी खुशबू आने लगे। आपने इसे ओवर रोस्ट नहीं करना है वरना तिल कड़वे हो जाएंगे। जस्ट इसकी हमने नमी ख़त्म करनी होती है। जैसे ही इसमें से चटक पटक की आवाज़ आएगी आपने इसे बाहर निकाल लेना है पैन से, क्योंकि पैन ऑलरेडी गर्म होता है चूल्हा बंद करने के बाद भी, तो ये ज़्यादा काले हो सकते हैं और कड़वे हो सकते हैं। इतनी ही क्वांटिटी में हमने इसमें sugar ऐड की है। चीनी को मैंने थोड़ा सा फैला के ऐड किया है। चूल्हे की आंच को हमने हल्का ही रखना है। तो जिस प्लेट में या ट्रे में हमने इसे निकालना है उसे हमने पहले ही रेडी करना है। ट्रे के अंदर मैंने क्लिंग रैप लगाया है, आप चाहें तो इसे आम शापर के ऊपर भी लगा के ग्रीस कर सकते हैं। इतनी ही देर में आपने देखा है sugar मेल्ट होनी शुरू हो गई है। जस्ट एक से दो मिनट ही हुए हैं। जैसे ही sugar मेल्ट होना शुरू होगी तब हमने इसमें चम्मच हिलाना है। तो साथ ही साथ आप इस ट्रे को देख सकते हैं, इसे मैंने अच्छी तरह से ब्रश के साथ ग्रीस कर लिया है ताकि til patti जो हम निकालेंगे वो नीचे से चिपकने ना पाए और आराम से डीमोल्ड हो जाए, ठीक है। तो चम्मच हिलाते हुए हमने इसे मिक्स करना है। चम्मच आपने तभी हिलाना है जब sugar मेल्ट होना शुरू होगी। अक्सर लोगों को यही शिकायत होती है कि sugar हमारी कैरामलाइज होती ही नहीं है जब तक हम इसमें पानी नहीं ऐड करते हैं। तो जस्ट आपने थोड़ा सा सब्र से काम लेना होता है, दो से तीन मिनट तो आपने इसे टच ही नहीं करना है। जैसे ही आप देखेंगे कि sugar में हल्का सा पानी आना शुरू हो गया है तभी आपने इसे हिलाना होता है, ठीक है। तो जब sugar अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी तो हमने इसमें एक बड़ा चम्मच मक्खन का ऐड करना है। उसके बाद हमने इसे चेक करना है कि इसकी अच्छी सी क्रंच बन रही है कि नहीं। तो ठंडे पानी में थोड़ा सा मैंने इसे ऐड किया है। बहुत ही आराम से ये चटक पटक हो रही है और आराम से टूट रही है। इसका मतलब है til ki chikki भी हमारी इतनी ही क्रंची बनेगी। अगर ये ना चटके तो आपने इसे ऐड नहीं करना है, आपने थोड़ा सा मज़ीद पकाना है sugar को और उसके बाद इसमें ऐड करनी है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने देखा कि अच्छी तरह से हमारी परफेक्ट हो चुकी है sugar, इसमें मैंने तिल ऐड किए हैं। आपने इस पॉइंट पे चूल्हे को बंद कर देना है, क्योंकि अगर इस पॉइंट पे ये ज़्यादा ब्राउन हो गई sugar तो कड़वी भी हो सकती है। तो चूल्हे को मैंने बंद कर दिया है। तिल मैंने अच्छी तरह से sugar में कोट कर देने हैं, लेकिन अगर कोट करने के दौरान ही आपको लगे कि ये जमना शुरू हो गई है तो आपने चूल्हे की आंच को हल्का सा ऑन कर देना है, ठीक है। तमाम तिल अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह से कोट हो चुकी हैं।
अब इसे हमने रेडी की हुई ट्रे में निकाल लेना है। ये पॉइंट बहुत ही क्रिटिकल होता है क्योंकि आजकल बहुत सर्दी है और ये फ़ौरन ही जमना शुरू हो जाती है। तो आपने इसे प्लेट में या ट्रे में निकालते ही फ़ौरन सेट करना होता है, वरना ये यहीं पे ही जम जाएगी, ठीक है। इस पॉइंट पे जितना मोटा जितना पतला आपने इसे रखना है इसी पॉइंट पे ही रखना है। अपनी आसानी के लिए जिस चम्मच से आप इसे सेट कर रहे हैं आप उसे भी ग्रीस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मक्खन भी लगाया था चम्मच को और उसके बाद मैंने इसे प्रेस किया। जैसे ही मक्खन ख़त्म होगा ये दोबारा से चिपकना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो आपने परेशान नहीं होना है, दोबारा से किसी दूसरे चम्मच को ग्रीस करके आप इसे अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं। तो थोड़ी बहुत जो मुश्किलात मैंने फ़ेस की वो भी मैंने आपके साथ शेयर की हैं ताकि आप परेशान ना हो कि ये सब हमारे साथ ही हो रहा है। तो जब आप कुकिंग करते हैं आपको थोड़ी बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जब रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है तो दिल खुश हो जाता है सच में, और तमाम मुश्किलात भूल जाती हैं। अब जब ये हल्की हल्की सी गर्म होगी तभी आपने इसकी कटिंग कर लेनी है अपने हिसाब से। मैंने इस तरह से इसे चौरस सी पट्टी में काटा है। आप चाहें तो इसे तिकोना भी काट सकते हैं, रफली भी काट सकते हैं। आप देख सकते हैं अभी मैं उठा रही हूँ, ये नरम है, थोड़ी सी इसमें लचक है, लेकिन जैसे ही ये अच्छी तरह से खुश्क हो जाएगी तो बहुत ही क्रंची और crispy बनेगी। तिल कैल्शियम से भरपूर होते हैं, सर्दियों में तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। जो लोग बादाम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, अखरोट अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, वो अगर तिलों का इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें वो तमाम ग़िज़ाइयत मिल जाती है जो कि बादाम और अखरोट में होती है। तिलों को गरीबों का गोश्त भी कहा जाता है। आप चाहें तो इसे गुड़ के साथ भी रेडी कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपने देखा कितनी आसानी के साथ नीचे वाला शॉपर हमने उतार लिया है, जो क्लिंग रैप हमने लगाया था। उसका मकसद यही था कि बहुत ही आसानी के साथ ट्रे से हम इसे डीमोल्ड कर सकें। क्रंची और crispy आप देख सकते हैं कितनी है। इसकी आवाज़ मैं आपको पहले भी चेक करवा चुकी हूँ और इसकी जो मोटाई हमने रखी है वो भी बिल्कुल परफेक्ट है। बाज़ार में बिल्कुल ये ऐसे ही मिलती है। आप चाहें तो इसे मज़ीद पतला भी रख सकते हैं ताकि जिन लोगों को दांतों का इशू है वो भी आसानी के साथ इसे इंजॉय कर सकें। आप इसे एयर टाइट जार में रख के तीन से चार माह तक आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी गीली नहीं होती। आप किस सिटी से मेरी वीडियोज़ को वॉच करते हैं कमेंट बॉक्स में अगर आप मुझे बताएंगे तो मेरे लिए के नाम से कम नहीं होगा। अल्लाह हम सबको सेहत और ईमान का रिज़्क़ अता फरमाए और हम सब के रिज़्क़ में कसरत से ज़्यादा बरकत और आसानी अता फरमाए।
रुके रुके सुने, जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, अच्छी लगी तो शेयर कर दें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। जज़ाकल्लाह।
मेरी नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।